तो आज हमारी इंडियन पॉलिटी की क्लास एटीन्थ है और हम पढ़ेंगे पार्लियामेंट को। टॉपिक थोड़ा सा लंबा रहने वाला है, लेकिन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पूरा पार्लियामेंट कवर करेंगे, Rajya Sabha से लेकर Lok Sabha, Rajya Sabha, Lok Sabha, speaker, deputy speaker, chairman of Rajya Sabha, उसका क्या काम होता है, और सारे के सारा बजट। यहाँ बजट भी आएगा, यहाँ पे मोशंस आएँगे कि Rajya Sabha Lok Sabha किस तरह से काम करती है, जो हमारा लेजिस्लेचर है वो किस तरह से काम करता है, ठीक है, ये फैक्टर हम डिस्कस करेंगे। प्लस साथ में हमारा जो मेन फोकस होगा यहाँ पर वो रेजोल्यूशंस पर होगा। सेशंस पढ़ेंगे, सेशंस जो पार्लियामेंट के सेशन होते हैं, जो वर्किंग होती है वो किस तरह से होती है, ये सब हम हम कवर करेंगे। साथ में हम स्पीकर की पावर्स को भी पढ़ेंगे। ये पूरा टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको, आपको ये पढ़ना देखो खुद भी पड़ेगा। मैं आपको इसमें साथ में ये बताऊँगा कि क्वेश्चन जो है वो कहां से किस तरह से बन सकता है और अभी तक किस तरह से क्वेश्चन पूछा गया है, क्योंकि यहां पे ना जो स्कोप है, अब यहां यहां रखना कि जहां पे भी आपको स्कोप मिलेगा ना कि यहां मतलब इधर ये थोड़ा सा एक कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट है और ये थोड़ा समझ नहीं आया, क्वेश्चन यहीं से बनता है। तो क्वेश्चन यहां पर स्कोप से बनता है, कोई डायरेक्ट नहीं पूछेगा कि Rajya Sabha में कितने मेंबर है। क्वेश्चन ये बन सकता है कि Rajya Sabha के लिए आपको अगर Rajya Sabha का मेंबर बनना है तो आपको कितनी एज चाहिए। क्वेश्चन इस तरह से बन सकता है कि क्या Rajya Sabha में जो सचिन तेंदुलकर जो है वो जब नॉमिनेट हुए थे तो क्या वो स्पोर्ट्स की कैटेगरी वहां नॉमिनेशन में मेंशन्ड है या नहीं है। Rajya Sabha की पावर्स में यह पूछा जा सकता है कि कौन सा बिल जो है या कौन सी स्पेशल पावर है जो सिर्फ Rajya Sabha के पास है। क्वेश्चन इस तरह से बन सकता है। तो स्कोप ढूंढेंगे और वहां से ही क्वेश्चन बनाएँगे और वहीं से ही क्वेश्चन एग्जाम में बनते भी हैं। आप अगर प्रीवियस चेक करोगे, पार्लियामेंट बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत बड़ा टॉपिक है। तो सबसे पहले तो याद रखना कि ये लेजिस्लेटिव ऑर्गन है। जो हमारा पार्लियामेंट्री सिस्टम है ये हमने कहां से अडॉप्ट किया है? यूएसए से लिया है या ब्रिटेन से लिया है? या ब्रिटेन या हम इसको कहें यूके। रुडाली मैम, दोनों में से कौन सा मॉडल है हमारे पास? यूएसए वाला मॉडल है या फिर ब्रिटेन वाला मॉडल है?
ब्रिटेन तो ब्रिटेन।
ब्रिटेन वाला मॉडल है। ऐसा क्यों? क्योंकि 1853 में सबसे पहले ये चार्टर एक्ट 1853 है, यहाँ पर सबसे पहले क्या किया गया था कि जो लेजिस्लेटिव फंक्शंस हैं और जो एग्जीक्यूटिव फंक्शंस हैं, इन दोनों को सेपरेट किया था और एक लेजिस्लेटिव काउंसिल बनाई गई थी। ये जो लेजिस्लेटिव काउंसिल बनी थी इसको कहा जाता है मिनी पार्लियामेंट। और यहाँ से भारत में जो है वो पार्लियामेंट वाला कंसेप्ट जो है वो आता है। तो याद रखना सबसे पहले जो है वो, अब देखो स्कोप में क्वेश्चन है 1853 में सबसे 1853 का जो चार्टर एक्ट है इसमें सबसे पहले बात की गई है पार्लियामेंट के बारे में। अब हमारी पार्लियामेंट प्रेजेंट टाइम में ये न्यूज में इसलिए भी है क्योंकि देखो न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग बनी है, तो ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हमारी पार्लियामेंट जो है वो कंप्राइज करती है Lok Sabha को, यानी कि इसके पास Lok Sabha है, इसके पास Rajya Sabha है और इसके पास प्रेसिडेंट है। Lok Sabha, Rajya Sabha और प्रेसिडेंट। अब प्रेसिडेंट को यहां पर इंटीग्रल पार्ट कहा गया है कि प्रेसिडेंट जो है वो क्या है, इंटीग्रल पार्ट है। प्रेसिडेंट को कहा गया है कि प्रेसिडेंट जो है वो क्या है, इंटीग्रल पार्ट है। Lok Sabha में और Rajya Sabha ये दोनों होते हैं एमपी, मतलब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट इनको कहा जाता है। Lok Sabha में हम लोग डायरेक्ट इलेक्ट करते हैं जैसा अभी हमने किया था। और मुझे बताओ कि अभी जो इलेक्शन हुए हैं वो कौन से नंबर वाली Lok Sabha के हुए हैं, सेवनटीन्थ या एटीन्थ?
एटीन्थ।
एटीन्थ Lok Sabha के। और then यहां पर हम इलेक्ट कर रहे हैं डायरेक्ट। और Rajya Sabha के केस में क्या होता है, यहां पर हम इलेक्ट करते हैं इनडायरेक्टली, क्योंकि Rajya Sabha में कहां के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं,
स्टेट के।
स्टेट्स के। तो जो आपके एमएलए हैं वो इलेक्ट करते हैं Rajya Sabha के लिए रिप्रेजेंटेटिव्स। अब मुझे बताओ यहाँ पे कि जो दिल्ली है, अब दिल्ली के पास लेजिस्लेटिव असेंबली है, क्या दिल्ली के भी जो है वो रिप्रेजेंटेटिव होंगे Rajya Sabha में?
नहीं।
क्यों नहीं होंगे?
सर वो तो यूटी है ना।
हाँ यूटी है,
तो इनकी
बट रिप्रेजेंटेशन तो उनको, रिप्रेजेंटेशन तो लेजिस्लेटिव असेंबली की मिल रही है, जिसके पास भी लेजिस्लेटिव असेंबली है उसको रिप्रेजेंटेशन मिलेगी Rajya Sabha में।
जिसके पास भी विधानसभा है उसको जो है वो यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन मिलेगी Rajya Sabha में। क्लियर
तो उस हिसाब से तो होना चाहिए।
है तो है,
ठीक।
हाँ जी सर।
Rajya Sabha के लिए दिल्ली से भी सीट है, ठीक है। तो ये हो गया बेसिक, सबसे पहले याद रखना। अब ब्रिटेन से हमने ये सिस्टम अडॉप्ट किया है, मतलब ब्रिटेन का जो पार्लियामेंट्री सिस्टम है उसको हमने जो है वो अपने यहाँ पर मॉडिफाई करके अप्लाई किया। तो ब्रिटेन में जो हेड,
हाँ सर है मेंबर वो स्वाति मालीवाल केस जो था।
हाँ जी,
<laughs>
जो ब्रिटेन में हेड ऑफ द स्टेट है, ठीक है, वो जो है वो हेरिडेटरी होता है, यानी कि मोनार्क होता है। ब्रिटेन में हेड ऑफ द स्टेट क्या होगा? मोनार्क होगा, ये एक हेरिडेटरी पोस्ट होती है। लेकिन भारत में हेड ऑफ द स्टेट क्या है? इलेक्टेड है। हमने कहा है कि हमारा जो हेड ऑफ द स्टेट है, यानी कि जो presidentofindia है, जिसको फर्स्ट सिटीजन कहा गया है, ये जो है वो क्या है? हेरिडेटरी नहीं है, ये इलेक्टेड है। इलेक्ट कौन कर रहा है इसको? एमएलए, एमपी, लेकिन इनडायरेक्टली इलेक्ट कर रहे हैं पीपल। इसके बाद जैसा हमारे यहाँ पे Rajya Sabha है, ठीक है, Lok Sabha है, इसको कहा जाता है बाइकैमरलिज्म। और ये बाइकैमरलिज्म का कंसेप्ट कौन से एक्ट के अंडर इंट्रोड्यूस हुआ था हमारे फ्रीडम स्ट्रगल में?
गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935।
आधा सही है आधा गलत। 1919।
1919। अच्छा।
और दूसरा कंसेप्ट, अब ये Lok Sabha Rajya Sabha तो यहाँ पर हो गई, ये इसको बोलते हैं अपर हाउस लोअर हाउस। लेकिन कुछ स्टेट्स ऐसी भी है जिनके पास जो है वो बाइकैमरलिज्म सिस्टम है, मतलब उनके पास एक तो लेजिस्लेटिव काउंसिल है और दूसरा लेजिस्लेटिव असेंबली। तो ये लेजिस्लेटिव काउंसिल, लेजिस्लेटिव असेंबली, इसको भी जो है वो क्या कहा जाता है? Upper house lower house of the state. And ये भी बाइकैमरलिज्म है और ये आया है 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। इसमें एग्जाम्पल आते हैं बिहार का, इसमें एग्जाम्पल आता है यूपी का, ये दो इंपॉर्टेंट, और भी बहुत सारे आते हैं इसमें, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, जम्मू कश्मीर में पहले थी अब नहीं है, जिनके पास अपनी लेजिस्लेटिव काउंसिल है। और यहाँ पे ये जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है, काउंसिल की मैं बात कर रहा हूँ, इसकी जो मैक्सिमम स्ट्रेंथ है वो 100 होगी और मिनिमम स्ट्रेंथ जो है वो होगी 40। ये टॉपिक बस इतना सही है, यहीं पर याद कर लो कि जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है उसकी जो मैक्सिमम स्ट्रेंथ है वो 100 होगी और मिनिमम जो होगी वो होगी 40। अब हम बात करेंगे Rajya Sabha के बारे में। छोटा टॉपिक है, पहले इसको कवर कर लेते हैं।
Rajya Sabha. Rajya Sabha को ब्रिटेन में कहा जाता है house of lords. Total seats जो है वो Rajya Sabha की जो फिक्स्ड की गई है वो की गई है 250, जिसमें 12 मेंबर जो है वो नॉमिनेट करेगा प्रेसिडेंटऑफइंडिया। ये 12 मेंबर जो है वो नॉमिनेटेड मेंबर्स होंगे by presidentofindia in the field of art. यहां पे यह फील्ड का याद रखना, सोशल सर्विस, साइंस एक्सेट्रा। मतलब ये एक, एक तरह से एक्सपर्टाइज को जो है वो एमपी बनाकर सरकार में लेके जाने का काम कर रही है। जैसे एस जयशंकर जी, उनको नॉमिनेट किया गया था Rajya Sabha के लिए। ये समझ आ गया?
हाँ जी।
एस जयशंकर शायद इलेक्ट होकर आए हैं, मतलब असेंबली से नॉमिनेट हुए हैं। हम एक नॉमिनेशन के फॉर्म में समझ सकते हैं रंजन गोगोई को, जो former chief justice of India थे, उनको जो है वो यहाँ पर जो है वो Rajya Sabha में प्रेसिडेंटऑफइंडिया ने अपॉइंट किया था, इलेक्ट मतलब वो वहां पे नॉमिनेट हुए थे। देन इसके बाद जो प्रेजेंट स्ट्रेंथ है वो है 245। अब बात आती है सीट्स अलोकेशन की। सीट्स अलोकेशन में हम बात करते हैं यूएसए को, लेकिन यूएसए में सिस्टम ऐसा है, यूएसए का जो अपर हाउस है वहां पे हर स्टेट से, टोटल 50 स्टेट्स है वहां पे यूएसए में, तो हर स्टेट से दो बंदे होंगे अपर हाउस के लिए, तो मतलब टोटल जो है वो कितने हो गए, 100 हो गए। लेकिन भारत में ऐसा नहीं है। भारत में जो सीट्स जो अलोकेट की गई है that is on the base of proportion of population, constituency divide की गई, ठीक है, और उसके बिहाफ पे जो है वो यहाँ पे जो है वो सीट्स Rajya Sabha के लिए जा रही है। एक फैक्टर इंपॉर्टेंट है यहाँ पर याद रखना कि स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी दोनों जो है वो रिप्रेजेंट करते हैं और मीन मैक्सिमम स्ट्रेंथ 250 ही रहेगी Rajya Sabha की। ये समझ आ गया?
नहीं सर, ये 245।
245 अभी प्रेजेंट स्ट्रेंथ है।
अच्छा, प्रेजेंट स्ट्रेंथ।
और ये कहा है कि 250 से ज्यादा नहीं होने वाली। और जो सीट्स एलोकेशन है, जैसे हिमाचल प्रदेश की 3 है, यूपी की बहुत ज़्यादा है, ठीक है, और पंजाब की सिमिलर ऐसी 8-9 है, इस तरह से सीट्स जो है वो डिवाइड होती है। और यहाँ पर जो वोट सिस्टम फॉलो किया जाता है वो किया जाता है single transferable vote system. Single transferable vote जो है वो यहाँ पर फॉलो किया जाता है जब हम जो है वो इलेक्ट कर रहे हैं Rajya Sabha के लिए, और इसको इलेक्ट करते हैं आपके एमएलए। दूसरा फैक्टर जो आता है यहाँ पे जो हमें याद रखना है कि Rajya Sabha की स्पेशल, Rajya Sabha के केस में क्या क्या है। जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होता है Rajya Sabha का, प्रिसाइडिंग ऑफिसर होता है उसको जो है वो वाइस चेयरमैन भी कहा जाता है, vice sorry vice presidentofindia। मतलब जो वाइस प्रेसिडेंटऑफइंडिया है वो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होते हैं और ये एक्स ऑफिसर चेयरमैन होते हैं।
Ex officio chairman of Rajya Sabha, ठीक है, वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, यानी कि जो वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया उनका काम as a ex officio chairman होता है, सारा का सारा Rajya Sabha के चेयरमैन होते हैं। और उसके बाद इनके नीचे होता है डिप्टी चेयरमैन। मान लीजिए जब हमारे वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है वो कहीं बाहर फॉरेन गए हैं, तो उस केस में जो काम देखेगा वो कौन देखेगा, सारा का सारा डिप्टी चेयरमैन। इंपॉर्टेंट है स्पेशल पावर्स, और ये स्पेशल पावर्स आपको याद है, करवाने की जरूरत तो नहीं है दोबारा। सबसे पहली स्पेशल पावर जो आती है वो कौन सी है बताओ Harleen ma'am? Special power of Rajya Sabha, all India services, अगर कोई नई सर्विस क्रिएट करनी है तो उसका रेजोल्यूशन जो है वो सिर्फ और सिर्फ Rajya Sabha में इंट्रोड्यूस होगा।
हाँ सर, हाँ जी, हाँ जी।
सेकंड, अगर कोई स्टेट, दो स्टेट्स अगर रिक्वेस्ट कर रही है या स्टेट लिस्ट के रिगार्डिंग कोई भी बिल बनाना है तो वो भी Rajya Sabha में इंट्रोड्यूस होगा, ठीक है।
सर Rajya Sabha है। Yes sir.
और थर्ड,
सर एक तो ऑल इंडिया हो गई, एक एक्ट हो गया।
अगर वाइस प्रेसिडेंट को रिमूव करना है तो उसका रेजोल्यूशन भी सिर्फ और सिर्फ Rajya Sabha में ही इंट्रोड्यूस होगा। Rajya Sabha जो है वो परमानेंट हाउस होता है, ये डिसॉल्व नहीं होता है, डिसॉल्व नहीं होगा, परमानेंट हाउस है, ठीक है। जो भी अब इसमें अगर परमानेंट हाउस है तो कैसे, मतलब कैसे मैनेज होता है क्या? अब देखो, अगर मान लीजिए पूरे के पूरे 245 लोग क्या एक बार इलेक्ट होते हैं? ऐसा नहीं होता है। इसमें क्या होता है कि वन थर्ड मेंबर रिटायर्ड होते हैं एवरी ईयर। कोई भी एमपी है जो Rajya Sabha के लिए इलेक्ट हुआ है तो उसकी जो टेन्योर है वो छह साल का होगा, वो छह साल तक Rajya Sabha का मेंबर बनता है, री इलेक्टेड हो सकता है, पहला पॉइंट। दूसरा याद रखना कि वन बाय थर्ड मेंबर जो है वो हर साल रिटायर्ड होता है और हर साल रिटायर्ड मेंबर फिर न्यू पर्सन अपॉइंट होते हैं। इसके बाद आती है बारी Lok Sabha.
सर सर ये वाला पार्ट एक बार प्लीज फिर से बता दो सारा।
कौन सा बोलो?
ये मतलब टेन्योर वाला, ये इसके और स्पेशल पावर्स के बाद वाला।
देखो जैसे मान लीजिए जेपी नड्डा जी है,
हाँ जी सर।
नड्डा जी छह साल के लिए है Rajya Sabha में, तो वो उनका पूरा हो गया, छह साल की टर्म होगी, री इलेक्टेड हो सकते हैं, दो दो तीन तीन बार इलेक्ट हो चुके हैं।
ठीक है, रिटायर्ड का मतलब क्या होगा कि एक एज है, उसके बाद वो रिटायर्ड हो जाएंगे। जैसे जम्मू कश्मीर के हुए थे ना एक
हाँ जी।
गुलाम गुलाम मोहम्मद कुछ ऐसा करके नाम था, तो वो उनका लास्ट डे था Rajya Sabha से, तो वन थर्ड मेंबर रिटायर्ड होते हैं हर साल।
अच्छा।
Then उसके बाद बात करते हैं Lok Sabha की। अब टॉपिक थोड़ा लंबा चलने वाला है। अच्छा, उससे पहले एक फैक्टर और भी, चलो वो एज को साथ में ही करते हैं। Lok Sabha, Lok Sabha की जो मैक्सिमम स्ट्रेंथ है वो है 550, इससे ज्यादा नहीं होगी। पहले ये पाँच सौ बावन थी, इसमें दो एंग्लो इंडियंस थे, बट अब एंग्लो इंडियन वाला कंसेप्ट खत्म हो गया, एंग्लो इंडियन अब नहीं रहे, ठीक है। और प्रेजेंट स्ट्रेंथ वो आपको बताना है कि कितनी है सर्च करके अभी।
543।
543, हाँ, तो 543 जो है वो प्रेजेंट स्ट्रेंथ है।
यस सर।
सीट्स जो है वो यहाँ पर टेरिटोरियल रिप्रेजेंटेशन में आती है। अब आएगा कंसेप्ट, वहां पे हमने कहा था प्रोपोर्शन देख रहे हैं पॉपुलेशन का, लेकिन यहां पर हम कह रहे हैं टेरिटोरियल कंस्टिट्यूएंसीज का, जैसे कि शिमला, सोलन, सिरमौर, तो ये एक टेरिटोरियल कंस्टिट्यूएंसी बन गई, यहां से एक एमपी होगा। कंसेप्ट बहुत ध्यान से समझना, बहुत ध्यान से, ठीक है। अब यहां पर हमने कहा कि Lok Sabha में लोग होते हैं डायरेक्ट इलेक्ट। डायरेक्ट इलेक्ट के लिए एक वोटिंग एज होती है। कितनी वोटिंग एज है हमारी?
18।
18 साल। पहले 21 थी, लेकिन फिर सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट हुआ था।
Yes.
अमेंडमेंट एक्ट जो है वो 1988 का है, लेकिन ये इंप्लीमेंट किया गया था 1989।
89 में।
ठीक है। अब एक फैक्टर और समझो यहां पर जो मैं आपको बताना चाहता हूं इसमें, कि Lok Sabha में रिजर्वेशन ऑफ सीट्स होती है। क्या Rajya Sabha में रिजर्वेशन ऑफ सीट्स होती है? राज्य जैसे देखो अब शिमला, सोलन, सिरमौर अगर हम बात करें तो ये सीट जो है वो रिजर्व्ड है। वैसे ही क्या कोई ऐसा प्रोविजन है कि Rajya Sabha के लिए भी इसी तरह से कोई सीट रिजर्व्ड हो?
सर होंगी, 100% होंगी ही होंगी।
हंड्रेड परसेंट होंगी होंगी। कितने कॉन्फिडेंट हो? Rajya Sabha में किसके रिप्रेजेंटेटिव है?
नहीं सर, Lok Sabha में बोला ना आपने।
Lok Sabha में तो होगी हंड्रेड परसेंट क्योंकि ऑलरेडी है।
हाँ।
Rajya Sabha में।
Rajya Sabha में है?
No sir.
हाँ, वो तुम्हारे स्टेट के
Rajya Sabha में स्टेट से आ रहे हैं, क्यों उम, पता नहीं सर।
Rajya Sabha में क्या जो है वो स्टेट्स की अगर हम बात करें या फिर Rajya Sabha में क्या रिजर्वेशन होती है या नहीं होती भी इतनी सीट्स जो है वो ये पर्टिकुलर सेक्शन के लिए।
Rajya Sabha यहाँ पे नहीं होती।
सोचो, कंसेप्ट सोचने वाला है ये, पढ़ने वाला नहीं है, सोचने वाला कंसेप्ट है।
Rajya Sabha में तो दोबारा तो पॉपुलेशन नहीं सर।
सर क्योंकि इनडायरेक्टली इलेक्टेड हैं तो शायद रिजर्वेशन। सॉरी मैम, आप बोलो पहले।
सर Rajya Sabha में जो सीटें होती हैं वो तो पॉपुलेशन के हिसाब से कर- करते हैं ना उनको डिवाइड।
हाँ जी,
रिजर्वेशन।
देखो मैं बताता हूँ, जब हमें कंसेप्ट क्लियर हो जाते हैं फिर हम उसके बाद क्वेश्चन कैसे गलत करते हैं वो कंसेप्ट हम सीखेंगे आज। पॉलिटी के केस में तो ऐसा मैक्सिमम होता है कि जो कंसेप्ट बहुत पक्का होता है ना वही गलत हो जाता है।
हाँ जी सर।
हाँ बताओ, सोचो फिर क्या होते हैं Rajya Sabha के में जो है वो रिजर्वेशन ऑफ सीट्स? सुना आज तक कभी कि ये इस रिजर्व सीट से Rajya Sabha में गया?
नहीं sir.
No sir.
तो होता ही नहीं है।
No sir.
लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कोई पर्सन जो बैकवर्ड क्लास से बिलोंग कर रहा है वो Rajya Sabha में नहीं जा सकता। वो जा सकता है अपनी कैपेबिलिटीज के बेसिस पे। फॉर एग्जाम्पल अगर स्टेट नॉमिनेट कर रही है कि इस पर्सन को जो है, कोई पर्सन ए है जो बैकवर्ड क्लास से बिलोंग कर रहा है और इसको जो है वो कहाँ पर अपॉइंट करना है, Rajya Sabha में, तो वो एज अ पर्सन जाएगा, नॉट एज अ पर्सन कि वो बैकवर्ड क्लास से बिलोंग कर रहा है। वो इसलिए जाएगा कि स्टेट ने उसको इलेक्ट किया, स्टेट ने उसको सिलेक्ट किया कि आप यहाँ जाओ, बट लेकिन इसलिए नहीं कि वो किसी बैकवर्ड क्लास से, पर्टिकुलर बैकवर्ड क्लास से बिलोंग कर रहा है। क्लियर हुआ? थोड़ा सा विश्वास भी रखना कंसेप्ट पे खुद के, क्योंकि तभी गलत होते हैं। जहाँ हम थोड़ा सा एक्स्ट्रा सोचना शुरू कर देते हैं ना पॉलिटी में क्वेश्चन के साथ, बस वहाँ काम खत्म हो जाता फिर। तो थोड़ा मतलब एक बार ही क्लियर रखना कि जो है वो है प्रोविजन, ये याद रखना बहुत जरूरी है।
Sir question, what about women?
हाँ जी, अब फैक्टर वहीं पर ही आता है ना, यही क्लियर होता है। अभी ये बिल आया है पर, और ये भी 33% रिजर्वेशन ऑफ जो बिल है, जो अभी 33% वाला है, ये सिर्फ वुमेन को रिजर्वेशन Lok Sabha में ही दे रहा है।
ये क्लियरली समझो ना कि हो सकता है कि इसमें Rajya Sabha के लिए भी कुछ प्रोविजंस आ जाएं या हो, इन डेप्थ डिटेल में अभी जब ये इंप्लीमेंट होगा तभी पता चलेगा कि कहाँ कहाँ पे रिजर्वेशन दी जा रही है। लेकिन अब जैसे मान लीजिए हिमाचल प्रदेश जो है वो यहाँ से कहते हैं कि कोई यहाँ से वुमेन है और उनको क्या कर रहे हैं हम जो है वो क्या कर रहे हैं, इलेक्ट कर रहे हैं Rajya Sabha के लिए, ये Rajya Sabha के लिए जा रहे हैं, तो सिंपल वो चल जाएंगे बस। इसमें कोई ऐसा पर्टिकुलर नहीं है कि इतनी सीट्स पे सिर्फ वुमेन ही होगी, लेकिन Lok Sabha में है और Lok Sabha में अभी ये प्रोविजन आ रखा है। जैसा अब 33% रिजर्वेशन है वो पंचायती राज में वुमेन को है, तो वो फिक्स्ड है, 33% उनकी होगी ही होगी। लेकिन यहाँ पे नहीं है। कल को ऐसा हो सकता है कि Rajya Sabha में 50 वुमेन्स पहुंच जाए, और ऐसा होने भी वाला है बहुत जल्दी। देन इसके बाद जो नेक्स्ट आता है वो आता है एज का। तो Rajya Sabha के लिए अगर आपको बनना है तो आपको एज चाहिए 30,
तीस, थर्टी,
और अगर आपको Lok Sabha के लिए जाना है तो आपको चाहिए 25, और अगर आपको presidentofindia या वाइस प्रेसिडेंट बनना है तो उस केस में आपको चाहिए 35।
थर्टी फाइव।
अब ऐसा क्यों तीस तीस ही क्यों नहीं रख दिया सबके लिए? सबके लिए 30 ही क्यों नहीं कर दिया? राज इसके लिए 35 क्यों किया, इसके लिए 25 क्यों किया और इसके लिए 30 क्यों किया? मैंने बताया है आपको ये क्यों किया। मॉरली सोचो इसको। अब कोई पर्सन डायरेक्ट अगर मान लीजिए किसी को Rajya Sabha का मेंबर बनना है, ठीक है, qualified to become a member of Rajya Sabha, कि वो Rajya Sabha के मेंबर बनने के लिए क्वालिफाइड होना चाहिए अगर उसे वाइस प्रेसिडेंट बनना है, और वाइस प्रेसिडेंट बनने की एज है 35, लेकिन क्वालिफाइड 30 है, तो इसको 30 प्लस होना चाहिए, और तभी बन पाएगा ना जब वो ऑलरेडी पहले कुछ इलेक्ट होगा। पहले एमपी तो बनना पड़ेगा ना उसको एक बारी, उसके बाद वो अपनी सीट छोड़कर आगे प्रेसिडेंट ऑफ प्रेसिडेंट या वाइस प्रेसिडेंट के लिए फाइट कर सकता है। अगर ऐसा होता तो डायरेक्ट कोई भी 35 साल का हुआ और वो बोलता कि अब तो मुझे प्रेसिडेंट के लिए खड़ना है, तो ऐसा प्रोविजन आ, आ सकता था। समझ समझ गए?
हाँ जी सर।
लास्ट तक हो जाएगा ये पूरा क्लियर, डोंट वरी। अब इसके बाद दूसरा आता है कि मेंबर्स की तो हमने बात कर ली कि जब वो इन जा रहे हैं, जब वो अंदर Lok Sabha में जा रहे हैं। अब बात करते हैं वेकेंट की कि सीट कब कब खाली होगी उनकी, और ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, यहां से क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में, तो इसको ध्यान से सुनना। डबल मेंबरशिप नहीं होगी, डबल मेंबरशिप नहीं होगी, मतलब कोई भी पर्सन या तो एक टाइम पे एमएलए बन सकता है या एमपी बन सकता है, या फिर वो Lok Sabha का मेंबर बनेगा या फिर Rajya Sabha का मेंबर बनेगा। उसको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि उसको इन चारों में से कोई एक चाहिए, सिर्फ एक जगह, कोई डबल मेंबरशिप नहीं होगी। कोई भी पर्सन एक टाइम में दोनों मेंबर्स, दोनों हाउसेस का मेंबर नहीं बन सकता, या वो Rajya Sabha का रहेगा या वो Lok Sabha का रहेगा। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट आता है डिस्क्वालिफिकेशन का। अब डिस्क्वालिफिकेशन यहां पर जो है वो अप्लाई होता है डिस्क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग, वो होता है टेंथ शेड्यूल। कौन सी अमेंडमेंट से ऐड किया गया था ये? ये ऐड किया गया
Sir anti defection law.
Fifty second amendment act से जो है वो इसको ऐड किया गया था। फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट हुआ था 1985 में, 85 ही है ना,
1985। Yes sir.
हाँ जी सर।
1985 में हुआ था, जिसके थ्रू जो है वो ऐड किया गया था। और यहां पर आता है कि अगर कोई पर्सन डिस्क्वालीफाई हो जाता है, ठीक है, जैसे टेंथ शेड्यूल में जो डिस्क्वालिफिकेशन की पावर होती है ये स्पीकर के पास होती है, और स्पीकर कहते हैं कि ये पर्सन डिस्क्वालीफाई हो गया है तो अब जो है वो ये एमएलए या एमपी नहीं रहा। और ऐसा हिमाचल में हुआ है, जब वो पर्सन जिन्होंने जो है वो जो निर्दलीय थे उन्होंने बीजेपी या उन्होंने अदर पार्टी को ज्वाइन कर लिया, अपोजिशन वाली पार्टी को ज्वाइन कर लिया, तो इसका मतलब क्या हो गया कि उनके ऊपर एंटी डिफेक्शन लग गया और उन्होंने कहा कि अब ये एमएलए नहीं रहे, अब इन सीट पर इलेक्शन दोबारा होंगे। ये तो आपको कंसेप्ट अच्छे से पता होगा। देन उसके बाद आता है रेजिग्नेशन का, कि अगर वो खुद ही रिजाइन कर दे अपनी पोस्ट से तो भी ऑफिस खाली हो जाएगा उनका। जो एमपी है वो, अगर कोई एमपी है वो खुद ही अपने रिजाइन कर दे। अब बात आती है रिजाइन किसको करेगा, प्राइम मिनिस्टर को या स्पीकर को या डिप्टी स्पीकर को या presidentofindia, किसको रिजाइन करेगा?
Sir Rajya Sabha का है तो वो अपने चेयरमैन को करना चाहिए शायद।
ठीक है, जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होगा, उसको रिजाइन करेंगे। एमएलए एमपी अगर उनको रिजाइन करना है तो वो जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर, लाइक अगर जैसे लेजिस्लेटिव असेंबली है तो उस केस में जो है वो स्पीकर, और Rajya Sabha के केस में अगर हम जा रहे हैं तो वहां पर होगा चेयरमैन ऑफ द Rajya Sabha, जिसको रिजाइन करेंगे। अब एक फैक्टर और आता है यहाँ पर, वो आता है कि अगर कोई पर्सन 60 दिन के अंदर जो है वो 60 डेज के अंदर नहीं जाता है अटेंडेंस लगाने के लिए Lok Sabha या लेजिस्लेटिव असेंबली में, तो उस केस में भी उसका सेशन, उसका जो वो मेंबरशिप है वो डिसॉल्व हो जाएगी, वो खत्म हो जाएगी। 60 दिन के अंदर उसको वहाँ अटेंडेंस लगाने के लिए जाना ही पड़ेगा, और वो भी अगर विदाउट परमिशन, अगर विदाउट परमिशन जाता है तब तो 100% है, विद परमिशन में तो चलो थोड़ा बहुत जो है वो एक्सेप्शंस यहाँ पर होती है। इसके बाद अदर केसेस भी बनते हैं, जैसे मान लो कोई एमपी है, ये कोई पर्सन ए था, ये एमपी है और ये इलेक्ट हो गया Rajya Sabha के लिए, तो इसकी जो Lok Sabha वाली सीट है वो चली गई, तो वो भी सीट वैकेंट हो गई। अब मान लो ये पर्सन ए है, ये इलेक्ट हो गया presidentofindia के लिए, तो ये जो अपनी Lok Sabha की जो सीट थी उसको भी खो देगा, मतलब वो सीट खाली हो गई, ठीक है। तो इस तरह से भी जो है वो सीट्स जो है वो वैकेंट होती है। सीट्स खाली हो गया, समझ आ गया। अब उसके बाद आता है सेकंड पर्सन कि सीट्स तो ठीक है लेकिन ओथ कौन करवाता है इनकी?
हाँ जी।
क्या लगता है कि जो ये आपके एमपी हैं इनकी ओथ कौन करवाता है? मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की,
Sir president.
presidentofindia. Presidentofindia जो है वो इनकी ओथ करवाते हैं, और एमएलए के केस में ये होता है आपका यहाँ पे गवर्नर। दोनों को मैं साथ में पढ़ा रहा हूं लिंक करके, तो उसको फिर अलग से आपको वहां पे स्टेट लेजिस्लेचर को पढ़ने में दिक्कत नहीं आएगी बिल्कुल, ठीक है। ओथ एमपी की कौन करवाता है? presidentofindia, और एमएलए की ओथ करवाता है गवर्नर ऑफ स्टेट, ठीक है। अब चलते हैं सबसे Important Topic के ऊपर, that is your speaker. अब यहां पे याद रखना कि जो स्पीकर की पावर है वो जितने भी स्पीकर है उनकी पावर एक ही है, यानी कि अगर जो आपका Lok Sabha का स्पीकर है या फिर असेंबली का स्पीकर है, इनके पावर्स ऑलमोस्ट सिमिलर होती हैं। वहीं जो आपका स्पीकर Lok Sabha का है लेकिन चेयरमैन Rajya Sabha का है, यहां पर कुछ एक आपकी एक्सेप्शंस रहेंगी, वो मैं आपको क्लियर बता दूंगा जब जैसे हम पढ़ते जाएंगे, वैसे इनकी पावर सिमिलर होगी।
तो जो सबसे पहला पॉइंट बनता है स्पीकर के रिगार्डिंग, सबसे पहले तो ये याद रखना कि स्पीकर और डिप्यूटी स्पीकर, ये दो पर्सनालिटी आते हैं, एक डिप्यूटी स्पीकर होता है और दूसरा स्पीकर होता है, ठीक है। पहला पॉइंट स्पीकर का यह आता है कि स्पीकर जो है वो लोकसभा से अगर होगा तो उसमें से ही कोई एक मेंबर इलेक्ट हो जाएगा स्पीकर। अब मान लो कोई ये पर्सन ए था, ये इलेक्ट हो गया स्पीकर, पहले ये एमपी बना, फिर ये हो गया इलेक्ट स्पीकर, तो अब इसकी जो एमपी वाली पोस्ट थी क्या वो रहेगी या खाली हो जाएगी?
खाली हो जाएगी।
ओके, खाली हो जाएगी, ठीक है। अच्छा एक बात और, फॉर एग्जाम्पल है कि ये जो एमपी था ए, ये बीजेपी से आया था और फिर ये स्पीकर बन गया, तो स्पीकर तो एक न्यूट्रल ऑफिस है, तो क्या इसने अपनी पार्टी से भी रिजाइन कर दिया यहाँ पे? ये एक कन्वेंशन है कि जब वो स्पीकर बन गया, ठीक है, जब वो चेयरमैन बन गया, जब वो presidentofindia बन जाता है, ठीक है, तो उस केस में क्या होता है कि जो जिस पार्टी से वो बिलोंग कर रहे हैं वो जो है वो एक अपने आप ही जो है वो डाइल्यूट हो जाती है, खत्म नहीं होती वो, उसकी मेंबरशिप वहां पे वो रहेगी, लेकिन उसका जो ऑफिस है वो मेंबरशिप से बहुत ज्यादा बड़ा है, तो इसलिए उसको न्यूट्रल होना पड़ता है। लेकिन रियलिटी चेक कुछ और ही होता है, ये आप सभी को पता है।
मतलब मॉरली ऐसा है कि मतलब उसको जो भी डिसीजन लेना है वो ऐसा होना चाहिए जो किसी भी पार्टी की तरफ ना हो।
न्यूट्रल रहना पड़ेगा, नहीं हो, लेकिन ऐसा नहीं होता है। Practically it was not possible, मतलब पॉसिबल तो है और बहुत सारे ऐसे स्पीकर भी थे। तो आपको सबसे पहला यहाँ पर याद रखना है कि स्पीकर्स की लिस्ट याद करनी है, स्पीकर की लिस्ट, प्रेसिडेंट की लिस्ट, वाइस प्रेसिडेंट की लिस्ट, ये सब लिस्ट याद होनी चाहिए पूरी की पूरी, क्योंकि अभी क्वेश्चन अलाइड में ऐसा पूछ सकते हैं कि कौन सा दो बार बना है, कौन सा स्पीकर है जो अनअपोज्ड स्पीकर बना है जिसका ऑब्जेक्शन ही किसी ने नहीं किया, कौन सा वाइस प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट इस तरह से बना है, तो ये सब याद कर सकते हैं, ये सब इंपॉर्टेंट होते हैं, फैक्ट है, ये पढ़ने पड़ेंगे। Then उसके बाद
सर कल वाले क्वेश्चन का आंसर वो था मोहम्मद हिदायतुल्लाह।
हाँ, एम हिदायतुल्लाह
हाँ।
सीजीआई 1971 के जब नीलम वो क्या पे आई थिंक शायद एक वो उनकी डेथ हो गई थी, उसके बाद दूसरे प्रेसिडेंट की हो गई, तो फिर वाइस प्रेसिडेंट वीवी गिरी ने बनना था, तो वीवी गिरी प्रेसिडेंट बनने के लिए चले गए थे, तो उस टाइम पे एम हिदायतुल्लाह जो है वो सी presidentofindia बने थे,
इलेवेंथ सीजीआई।
इलेवन सीजीआई। अब इसके बाद जो फैक्ट दूसरा आता है यहाँ पे ये कि स्पीकर के जो इलेक्शन की डेट है वो कौन डिसाइड करता है।
बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है ये, ध्यान से समझना इसको। देखो, स्पीकर का इलेक्शन, क्या जो लोकसभा, जो फ्रेश इलेक्ट लोकसभा है वो स्पीकर का इलेक्शन करवा सकती है?
तो राष्ट्रपति कराता है इलेक्शन।
राष्ट्रपति जी, प्रेसिडेंट भाई साहब ध्यान रखते हैं। प्रेसिडेंट भाई साहब बोलते हैं कि भाई साहब स्पीकर जी रुको, आपको मैं इलेक्ट करूंगा, आपकी इलेक्शन की डेट मैं डिसाइड करूंगा कौन सी होगी। अब ऐसा क्यों? देखो एक फैक्ट समझना स्पीकर के रिगार्डिंग। स्पीकर का जो इलेक्शन है प्रेसिडेंटऑफइंडिया कर रहे हैं। दूसरा, स्पीकर को की ओथ होती है स्पीकर की? अब ये मैंने नहीं पढ़ा है कि ओथ होती है या नहीं होती है, ठीक है, लेकिन अगर ये लक्ष्मीकांत में नहीं है कि ओथ नहीं होती है तो मतलब नहीं होती होगी। उसकी ओथ एज ए एमपी हो सकती है। स्पीकर रिजाइन करता है। अब इलेक्शन तो यहां पर प्रेसिडेंटऑफइंडिया करा रहे हैं, तो रिजाइन किसको करेगा? क्या प्रेसिडेंटऑफइंडिया के पास जाएगा ये रिजाइन करने के लिए कि सर मैं रिजाइन कर रहा हूं, अब आप नया जो है वो स्पीकर इलेक्ट कर लो?
No sir.
फिर किसके पास जाएगा? Council of minister,
Deputy speaker.
Deputy speaker. तो ये रिजाइन करता है डिप्टी स्पीकर को, और फिर डिप्टी स्पीकर जो है वो टेक ओवर करता है सारा का सारा काम। और ये जो डिप्टी स्पीकर है इसका जो इलेक्शन है इसकी डेट कौन डिसाइड करता है? स्पीकर भाई साहब। इसकी डेट जो इलेक्शन डेट होती है वो डिसाइड करते हैं स्पीकर भाई साहब, ठीक है। एक फैक्टर और यहाँ पे याद रखना, और ऐसा कहा जाता है, ऐसा कन्वेंशन है कि जो डिप्टी स्पीकर है वो अपोजिशन पार्टी का होता है। अब मैं आपको एक कंसेप्ट समझाने जा रहा हूं जो आपको याद रखना है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। लोकसभा डिसॉल्व होती है, पता है ना आप सभी को, क्योंकि लोकसभा जो है वो परमानेंट हाउस नहीं है।
Yes sir.
लोकसभा डिसॉल्व होगी तो सारे एमपी खत्म, ऐसा होता है हरलीन मैम, ऐसा होता है ना? अगर लोकसभा डिसॉल्व हो गई तो सारे एमपी गए, क्या स्पीकर भी चला जाता है?
हाँ जी सर।
नहीं जाता है। स्पीकर थोड़ी ना एमपी है।
हाँ जी सर।
जब वो स्पीकर बन गया तो वो as a presiding officer of the Lok Sabha हो गया, एमपी नहीं है वो। फिर एमपी तो वो सिर्फ उसकी क्वालिफिकेशन थी वहां तक पहुंचने की। अब मैं आपको इसका कंसेप्ट समझाता हूं कि जैसे मान लीजिए Lok Sabha डिसॉल्व हो गई, तो जो ऑफिस ऑफ स्पीकर है ये रहता है, ये तब तक रहता है जब तक जो फर्स्ट सेशन नहीं हो जाता Lok Sabha का। जब नई Lok Sabha आती है, पहला सेशन होता है, उस टाइम पे ये स्पीकर भाई साहब अपनी पोस्ट छोड़ते हैं, तब तक नहीं तो ये अपनी कुर्सी पे बैठे रहते हैं। फिर जब नई बनती है Lok Sabha, ये समझना इस चीज को, यहाँ पे नई Lok Sabha बनती है तो उस केस में यहाँ पर एक स्पीकर अपॉइंट किया जाता है जिसको कहते हैं प्रो टर्म स्पीकर। इस केस में यहाँ पर क्या होता है कि जैसे मान लीजिए पहला सेशन आया, नई Lok Sabha बनी, उसके पहले सेशन में कोई तो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होगा, तो presidentofindia क्या करते हैं, एक पर्सन को अपॉइंट कर देते हैं जो सबसे सीनियर मोस्ट एमपी होता है, उसको अपॉइंट कर देते हैं कि आप जो वो प्रो टर्म स्पीकर हो, जब तक पूरा जो है वो फुल फ्लैश स्पीकर इलेक्ट नहीं होता। तो इसको कहते हैं प्रो टर्म स्पीकर। जब फर्स्ट सेशन में जो न्यूली Lok Sabha है उसका जो पहला सेशन होता है उसमें presidentofindia एक स्पीकर, एक जो सीनियर मोस्ट मेंबर होता है उसको अपॉइंट करते हैं as a presiding officer of the session. इसको कहते हैं प्रोटम, क्योंकि देखो इलेक्शन होने में टाइम लगता है। अभी जैसे आपने देखा होगा कि presidentofindia election date decide करेंगे, then फिर जो है वो स्पीकर इलेक्ट होगा, तो उतने तक में अगर कोई प्रिसाइडिंग ऑफिसर होगा तो that is your pro term speaker. ये इसलिए बता रहा हूं क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, अभी चला भी है सब कुछ। अब हम बात करेंगे पावर्स की कि भाई साहब इनके पास कौन सी कौन सी पावर्स है, और ये पावर्स जो है एक्सेप्शनल्स मैं आपको बताता रहूंगा, बाकी पावर आपका जो स्पीकर स्टेट में होता है और Rajya Sabha का चेयरमैन, इनसे मिलती जुलती होती है। तो सबसे पहले तो याद रखना कि रोल और पावर फंक्शन जो है स्पीकर का जो है वो क्या है। देखो सबसे पहला, सबसे पहला तो ये होता है कि guardian of power and privileges of the MPs. MP MLA की जो पावर्स है, जो उनकी प्रिविलेजेस है, उसका गार्डियन है। गार्डियन ऑफ जितनी भी जो एमपी एमएलए को प्रिविलेजेस मिली है उनको अगर प्रोटेक्ट करना है तो वो काम जो है वही स्पीकर भाई साहब करते हैं।
प्रिंसिपल स्पोक्स पर्सन होते हैं और इनका डिसीजन फाइनल होता है। अगर स्पीकर भाई साहब कुछ जो है वो कह देते हैं Lok Sabha में तो उनका डिसीजन फिर फाइनल होता है। सिमिलर अगर Rajya Sabha में कोई चेयरमैन जो है वो कुछ कह देते हैं तो वो उनका डिसीजन फाइनल होता है। इवन लाइक स्पीकर ही कहते हैं ना कि आप बोलिए, आप बोलिए, आप चुप बैठिए, तो वो सब काम जो क्या होता है कि वो प्रिंसिपल स्पोक पर्सन का होता है। ठीक है, पहला याद रखना। देन इसके बाद एक पॉइंट आता है, वो आता है ऑर्डर और डेकोरम जो है वो मेंटेन करके रखते हैं हाउस का। ऑर्डर और डेकोरम जो है वो पूरा यहाँ पर जो है वो मेंटेन करते हैं। फाइनल इंटरप्रिटेटर होते हैं, ठीक है। प्रोविजंस जो हमारे संविधान के है, जैसा फॉर एग्जांपल एक मनी बिल है, अभी ये कंसेप्ट आने वाला है मनी बिल का, इसको भी हम पढ़ेंगे। जो मनी बिल है उसको डिसाइड करता है स्पीकर की whether it is money bill और नॉट, कि ये मनी बिल है या नहीं है, इसको डिसाइड करने वाला कौन है? स्पीकर। यानी कि फाइनल इंटरप्रिटेटर का काम जो है वो स्पीकर का होता है संविधान के रिगार्डिंग का। देन इसके बाद जो पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग्स है, पार्लियामेंट्री मीटिंग्स है, इसमें जो है वो कोराम मेंटेन करते हैं। इसका मतलब क्या हो गया कि मिनिमम भाई अगर आपको पार्लियामेंट की कोई प्रोसीडिंग करनी है, लोक Lok Sabha Rajya Sabha के अगर आपको सेशन को चलाना है तो उसमें कम से कम इतने मेंबर तो होने चाहिए। और इसमें कहा गया है कि वन टेंथ मेंबर तो एटलीस्ट होने ही चाहिए अगर आपको कोई डिस्कशन करना है, कोई डिबेट करना है, तो उस केस में वन टेंथ मेंबर आपको चाहिए ही चाहिए, जो यहाँ पर कहा गया है। एक पावर ये हो गई। देन उसके बाद दूसरी जो पावर होती है वो होती है कास्टिंग वोट की। कास्टिंग वोट का कंसेप्ट मैं आपको समझाता हूं कि जैसे मान लो कोई डेडलॉक क्रिएट हो जाता है, डेडलॉक कुछ इस तरह से कि दोनों जो है वो 50-50 वोट इक्वल पे पहुंच जाते हैं दोनों पार्टीज, तो उस केस में स्पीकर अपनी वोट जो है वो कास्ट करते हैं। फिर स्पीकर एक साइड पे वोट डाल दे देंगे, इस साइड पे वोट डाल दिया, यहाँ पे इक्यावन हो गया, फिफ्टी हो गया, तो इस वाले की बात एक्सेप्ट कर ली जाएगी। तो इसको कहते हैं कास्टिंग वोट। स्पीकर का एक काम और भी होता है, वो क्या करते हैं, लीडर ऑफ द जो हाउस है, जैसे प्राइम मिनिस्टर है हमारे सरकार के हाउस वो होते हैं, तो उनकी रिक्वेस्ट पे अगर वो कहते हैं सीक्रेट मीटिंग्स भी ऑर्गेनाइज करता है।
सीक्रेट मीटिंग या सीक्रेट सिटिंग कहते हैं इसको एक तरह से। तो ये ऑर्गेनाइज करता है on the request of the leader of the house. वो बोलते हैं कि सर हमें जो है वो कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को डिस्कस करना है, तो उसके रिगार्डिंग सभी को नहीं बुला सकते, पूरा हाउस नहीं बुला सकते, तो आप लिमिटेड मेंबर्स को बुलाकर जो है एक सीक्रेट मीट से जो है कि सिटिंग को अरेंज करो। ये काम किया जाता है स्पीकर के द्वारा। एक और है इसमें, स्पीकर क्या करते हैं, स्पीकर का ये काम है जितनी भी जो कमेटीज होती है, पार्लियामेंट्री कमेटीज होती हैं जो, इनका जो चेयरमैन है उसकी अपॉइंटमेंट करते हैं। जो चेयरमैन अगर अपॉइंट करना है वो तो स्पीकर करते हैं, और स्पीकर इटसेल्फ खुद भी स्पीकर जो है वो कुछ एक कमेटीज है उनके चेयरमैन होते हैं। ये तीन कमेटीज के नाम याद करने बहुत ज्यादा जरूरी है। सबसे पहला है बिजनेस एडवाइजरी कमेटी, इसका जो चेयरमैन होता है वो स्पीकर इटसेल्फ होता है। रूल्स कमेटी, इसका भी चेयरमैन जो है वो स्पीकर होता है। और जनरल पर्पस कमेटी, इसका भी जो चेयरमैन होता है वो आपका कौन होता है, स्पीकर होता है। अब आपको एक कंसेप्ट और समझाता हूं यहाँ पे, इनमें मेंबर कितने हैं, Rajya Sabha के मेंबर कितने हैं और Lok Sabha के मेंबर कितने हैं। तो याद रखना कि जो बिजनेस एडवाइजरी कमेटी है इसमें Lok Sabha में तो होंगे पंद्रह मेंबर, लेकिन Rajya Sabha में होंगे ग्यारह मेंबर। रूल्स कमेटी की अगर हम बात करें, Lok Sabha के लिए जो है वो यहाँ पे पंद्रह मेंबर होते हैं, इसमें सिमिलर, लेकिन Rajya Sabha के लिए सोलह मेंबर होते हैं। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। ये दो है इंपॉर्टेंट, ठीक है। और जनरल पर्पस कमेटी के लिए आप सिंपल याद रख सकते हैं यहाँ पे कि इसको इतना ज़्यादा मेंबर्स के लिए इतना फोकस नहीं पूछा जाता, लेकिन रूल्स कमेटी के मेंबर्स के बारे में पूछा जाता है। प्लस क्वेश्चन बनने के चांसेस जो रहते हैं वो ये रहते हैं कि ये जो तीन कमेटीज है, business advisory committee, rules committee और जनरल पर्पस कमेटी, इनका जो चेयरमैन होता है वो कौन होता है। तो आपको इस तरह से क्वेश्चन एग्जाम में जो है वो पूछा जा सकता है। अब इतना सब तो ठीक है, पावर्स हमने डिस्कस कर लिया। देन उसके बाद एक फैक्टर और आता है कि रिमूव कैसे होगा। जो चेयरमैन है उसका तो हमने पढ़ लिया, Rajya Sabha के चेयरमैन का तो हमने पढ़ लिया कि रेजोल्यूशन जो है वो सिर्फ और सिर्फ कहां पे इंट्रोड्यूस होगा, Rajya Sabha के चेयरमैन का रिमूवल का रेजोल्यूशन कहां पर इंट्रोड्यूस होगा,
Rajya Sabha Rajya Sabha.
सिर्फ Rajya Sabha में। Lok Sabha का जो स्पीकर है उसका रिमूवल का रेजोल्यूशन Lok Sabha में इंट्रोड्यूस होगा और 50 मेंबर का सपोर्ट चाहिए रेजोल्यूशन को इंट्रोड्यूस करने के लिए, 50 मेंबर्स की सपोर्ट होनी चाहिए। देर आफ्टर रेजोल्यूशन मूव किया जाएगा, अगर वो पास हो जाता है तो स्पीकर को रिजाइन करना पड़ेगा।
एक और ऑफिस आता है छोटा सा, ये हमारा लास्ट टॉपिक होगा, इसके बाद फिर हम कल से जो है वो सेशंस पढ़ेंगे पार्लियामेंट के। ऑफिस है विप। इसको याद करने का एक सिंपल तरीका बताता हूँ। ये मॉनिटर, स्पेलिंग गलत लिख दी मैंने, M O N I T E R, ये जो मॉनिटर है, T R, monitor, class monitor होता है ना,
हाँ जी।
बस ये काम है इसका, ये पार्टी का मॉनिटर है। जो क्लास का मॉनिटर होता था उसका क्या काम होता था ट्वेल्थ क्लास तक? आई थिंक आप सभी भी, आ, आप दोनों में से कोई बना है मॉनिटर क्लास में कभी?
हाँ जी सर।
<laughs> रुडाली मैम, हाँ जी, तो बताओ मैम आप क्या क्या काम करते थे फिर?
हम्म। तो जब क्लास में कोई टीचर ना हो तो बच्चों को चुप कराना, तो कोई टीचर चला गया तो वो टेस्ट वगैरह दे देते थे, फिर उन्हें वो चेक करना।
और अगर ग्रुप किसी, अब ये तो छोटे से लेवल पर हो गया, अब सिमिलर चीज यहाँ पे भी अप्लाई होती है कि हर पार्टी के पास अपना एक विप होता है। विप की बात जो है वो जैसे मॉनिटर की बात क्लास वालों को माननी पड़ती है, वैसे ही विप की बात जितने भी पार्टी मेंबर्स हैं उनको फॉलो करनी पड़ती है। इनमें मेन काम यह है कि आप जैसे मान लो कि कोई पार्टी है, ठीक है, ये कोई पार्टी थी ए, इस पार्टी का कोई पर्सनैलिटी विप है डी, ठीक है, अब इस पार्टी में जो है वो सौ बंदे हैं और सौ के सौ जो है वो एमपी बन गए हैं। अब अगर कोई बात रखनी है तो हर एक एमपी अपनी बात थोड़ी ना रखेगा, वो एक कॉमन बात रखेंगे जो उनकी पार्टी की आइडियोलॉजी होगी, और उस आइडियोलॉजी को कौन लीड करेगा? विप, मॉनिटर। तो मॉनिटरिंग का काम जो होता है अपनी पार्टी का, ठीक है, वो सारा का सारा विप का होता है। अब जैसे मान लीजिए कि कोई एमपी है, अपोजिशन वाली पार्टी का कोई एमपी है और प्रेसिडेंट के इलेक्शन हो रहे हैं, तो विप डायरेक्शन करेगा कि भाई इसको वोट करनी है। क्लियर? ये समझ आ गया?
हाँ जी सर।